Hello my dear student, welcome back to Competitive Guider. Competitive Guider channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग class-9 के hindi godhuli देख रहे हैं जो बिहार बोर्ड्स के लिए पुस्तक है। आज का जो वीडियो है वह चैप्टर नंबर 7 से रिलेटेड है, जिसका नाम है टाॅल्सटाय के घर। जी हाँ, आपको हम यहाँ से थोड़ा सा रूबरू करा देते हैं। ये आपका चैप्टर है टाॅल्सटाय का घर, और यहीं से हम लोग आज देखेंगे महत्वपूर्ण। लेकिन अभी से पहले हम लोग सबसे पहले लेखक के बारे में जान लेते हैं, जो हमारे एक ज-, एक objective questions के लिए इंपॉर्टेंट साबित होते हैं और ये क्वेश्चंस आपको एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो आप लोग वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना, जो भी आपको डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि यह जो टाॅल्सटाय के घर है इनके लेखक कौन है। तो ये आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। ये जो इनके लेखक हैं उनका नाम है राम कुमार, ध्यान रखना है। अब आइए हम लोग यहाँ से बात कर लेते हैं कि जो ये चित्र प्रख्यात चित्रकार और लेखक राम कुमार का जो जन्म होता है वह 1924 में शिमला में हुआ था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये एक चित्रकार भी थे और साथ में एक लेखक थे, और इनका जो जन्म होता है वह 1924 में होता है, और ये जो 1924 में कहाँ होता है तो शिमला में होता है। उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा थी वह शिमला से ही हुई थी और सेंट सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से अर्थशास्त्र में उन्होंने एमए किया था। आपको याद रखना है कि सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से उन्होंने क्या किया था, एमए किया था। लेकिन शुरुआती क्या जो शिक्षा उनका रहा, यानी बचपन का जो शिक्षा रहा था वह शिमला से ही इन्होंने किया था। आगे बढ़ो तो इसी में कहा कि इसी दौरान उन्होंने प्रख्यात चित्रकार शैलोज मुखर्जी, ध्यान रखना है शैलोज मुखर्जी यानी शारदा उकील स्कूल ऑफ आर्ट, ध्यान रखना है शारदा उकील स्कूल ऑफ आर्ट से चित्रकला की शिक्षा ली थी। ये इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जा सकता है कि राम कुमार का जो चित्रकार का जो चित्रकला की जो शिक्षा ली थी उन्होंने कौन से कॉलेज या कौन से जगह से उन्होंने लिया था, तो आप इस चीज को याद रखना। आगे बढ़िए तो इसी में कहा है कि अपनी चित्रकला की शिक्षा को विस्तार देने के लिए वे उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में पेरिस गए और उन्नीस सौ बावन तक रहे थे। यानी चित्रकला का जो शिक्षा उसको विस्तार करने के लिए उन्होंने कहा गया था तो उन्नीस सौ उनचास में पेरिस गए थे और वहां उन्नीस सौ बावन तक वे रहे। आगे बढ़िए तो कहता है कि उन्हें उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पद्मश्री सम्मान और उन्नीस सौ पचासी में प्रतिष्ठित कालिदास सम्मान सहित अब तक के अनेक सम्मान प्राप्त हो चुके हैं। यानी कि उन्नीस सौ बहत्तर में उनको पद्मश्री सम्मान दिया गया, उच्च सम्मान जो होता है उसको दिया गया। यह किस चीज में दिया गया तो ये इनके चित्रकला के क्षेत्र में दिया गया। और उसके बाद इनको कालिदास का जो प्रतिष्ठित सम्मान है इनको भी ये उन्नीस सौ पचासी में दिया गया।
आगे बढ़िए तो कहता है कि राम कुमार की कृतियां का नाम इस प्रकार है। कृतियां कहे तो उनके द्वारा लिखा गया कुछ इस प्रकार है जिनमें आपको देखने को मिलेगा उपन्यास। तो उपन्यास आइए देख लेते हैं। उपन्यास में इन्होंने लिखा घर बने घर टूटे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, घर बने घर टूटे और दे सवेर, ये इनके दो क्या है उपन्यास हैं। अगर कहानी संग्रह की बात करें, इन्होंने जो कहानी लिखा है उसमें हुस्ना बीवी, ध्यान रखना हुस्ना बीवी तथा अन्य कहानियां इन्होंने लिखा, एक चेहरा, समुद्र, एक लंबा रास्ता, मेरी प्रिय कहानियां, दीमक तथा अन्य कहानियां, झिंगुरों का स्वर, ये सभी इनके जो है ये क्या है इनके कहानी संग्रह, और ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़िए तो इसी में इन्होंने रिपोर्ताज भी लिखा है। तो रिपोर्ताज में इन्होंने यू, यूरोप के स्केच को लिखा है, ध्यान रखना है, ये रिपोर्ताज में इन्होंने यूरोप के स्केच को, ए, स्केच को लिखा। और साथ में अनुवाद जो इन्होंने किया है, अनुवाद करने का मतलब इन्होंने भाषा को चेंज किया है। तो ये वार्ड नंबर छः ध्यान रखना है, जो चेखों के बहुत चर्चित लघु उपन्यास का हिंदी अनुवाद है। ध्यान रखना है ये किनके हैं लेखक, ये चेखो जी के हैं, जो बहुत चर्चित लघु उपन्यास है, छोटा उपन्यास है, और इनको इन्होंने हिंदी में किया है। अपना छाया, जिसमें इनको ऑस्कर वाइल्ड के उपन्यास the picture of Dorian के हिंदी का अनुवाद है। ध्यान रखना है, ऑस्कर वाइल्ड के उपन्यास the picture of Dorian Gray का हिंदी में इन्होंने अनुवाद किया है अपनी छाया को। चलिए आगे की ओर बढ़िए तो कहता है कि राम कुमार के साहित्य का निम्न वर्गीय कस्बाई जग जीवन गहरी अनुभूति और संवेदना के साथ व्यक्त हुआ है। उनकी साहित्य में भावुकता और बड़बो-, बड़बोलेपन के लिए कोई स्थान नहीं है। वे मानवीय स्थानों के सीजन और स-, संत्रास को विश्वसनीयता के साथ पाठकों के पे-, सामने पेश करते हैं। राम कुमार का कथाकार यायावरी और चित्रकला से संबंध, संबंध उस भावभूमि पर मिलता है। ये सभी चीज आपको न याद रखें तो इंपॉर्टेंट है, कहा कि ये सभी चीज आपसे पूछा नहीं जाएगा। जहां विस्तृत अनुभव संसार है वह मानवीय गरिमा को कभी आहत नहीं होने दे, हो, नहीं कभी ना आहत करने वाली दृष्टि, ये सभी इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़िए तो कहता है यहाँ से इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट दिखाई देगा। कहा कि प्रस्तुत पाठ टाॅल्सटाय के घर में उनकी प्रसिद्ध पुस्तक यूरोप के स्केच से संकलित है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट्स, तो आपको नोट ही करना है, नोट डाउन आप अपने नोट्स कॉपी पे कर लीजिएगा क्योंकि यह इंपॉर्टेंट है। पूछा जाएगा कि टाॅल्सटाय के घर इनका जो यह प्रस्तुत पाठ है वह किससे संकलित है, तो आपको याद रखना यह जो संकलित है वह यूरोप के स्केच से है। आगे वे सन उन्नीस सौ उनचास में चित्रकला का अध्ययन करने के लिए पेरिस गए थे। उन्हीं दोनों जब कभी मौका लगा उन्होंने Italy, Denmark, Germany, Poland, London, Czechoslovakia आदि देशों की इन्होंने यात्रा की थी। कब इन्होंने किया था? तो ये जब चित्रकला का अध्ययन, अध्ययन करने पेरिस गए थे, जब उन्होंने गया था तो उसी समय इनको जब मौका मिलता था तो ये लोग ये जो थे वह Italy, Denmark, Germany, Poland, London, Czechoslovakia में इन्होंने क्या किया, यात्रा किया था।
आगे बढ़िए तो कहता है कि 1955 ईस्वी में जब प्राग पेरिस के अलावा सोवियत संघ, फिनलैंड, ऑस्ट्रिया, हंगरी और हंगरी आदि देशों का इन्होंने यात्रा की थी। इसी दौरान आगे बढ़िए तो यूरोप के स्केच में उनकी यात्राओं का रिपोर्ताज है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा कि किस में उनकी यात्राओं का रिपोर्ताज किया गया, वह कौन से इनके द्वारा कृति है जिसमें उनकी यात्राओं का या उन्हीं के यात्राओं का रिपोर्ताज किया गया है। तो ये आपको याद रखना है यूरोप के स्केच। आगे बढ़िए तो कहता है कि एक निरुद्देशीय यात्री की तरह घूमते हुए जो कुछ देखा, महसूस किया, उन्हीं स्मृतियों को उन्होंने इस पुस्तक में संजोया है। इस रिपोर्ताज में तत्कालीन यूरोप के साहित्य, सांस्कृतिक जगत की तस्वीरें हैं। तो दूसरे विश्व युद्ध के कारण उत्खन कारण उत्खनन बिखराव से बाहर निकलने के लिए कोशिशों की मार्मिक मार्मिक छवियां दर्ज है। टाॅल्सटाय के घर में लेखक ने टॉलस्टॉय को स्मरण करते हुए उनके जीवन की कभी न भूल पाने वाली यादों की एक झांकी प्रस्तुत की है। लेखक के लिए टॉलस्टॉय के घर की यात्रा तीर्थ यात्रा की तरह है। याद रखना है, लेखक के लिए टॉलस्टॉय के घर की यात्रा तीर्थ स्थान तीर्थ यात्रा की तरह है। तो ये सभी यहाँ से इंपॉर्टेंट्स आपको objective question छटेंगे जो आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। इससे रिलेटेड इसका जो पार्ट है हम लोग इसको कल वीडियो में, अगले वीडियो में देखेंगे, जो टॉलस्टॉय के घर है, जिसमें कहा गया है कि आकाश गहरे नीले रंग का था और बिखरी धूप में मास्को में चमचमाती सड़कों पर उजले हरे रंग के पेड़ और सड़क पर टहलते लोगों की परछाइयां अजीब अजीब सी आकृतियां बना रही थी। लोगों में एक प्रकार का उल्लास था क्योंकि मास्को में धूप के दिन अधिक देर तक नहीं टिकते थे। तो ये सभी चीज़ों के बारे में हम लोग कल के वीडियो में जरूर देखेंगे। तो आप लोग चैनल पे बने रहिए, वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिए। जो भी आपको डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में जरूर करिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, take care, bye bye. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले कंटेंट के साथ।